हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity to community में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि किस तरीके से NYKAA के स्टॉक्स में पंपिंग और डंपिंग देखने को मिला है, और हम रेगुलर बेसिस पे आपको पंपिंग और डंपिंग के बारे में अपडेट करते रहते हैं कि कहां पे पंप और डंप हुआ है। हम इसलिए आपको रेगुलर बेसिस पे अपडेट करते रहते हैं ताकि आप इससे बच सके और ये जब हो रहा हो उसको आप आसानी से आइडेंटिफाई कर सके, क्योंकि कई सारे रिटेल ट्रेडर इसमें फंस जाते हैं और वो हायर प्राइस पे लेके बैठ जाते हैं। एज ए रिजल्ट उनको लॉस में मार्केट से एग्जिट करना पड़ता है या फिर उनको छः महीने, साल भर या फिर दो साल वेट करना पड़ता है, तब जाके वापस से प्राइस उनके लेवल पे आता है, तब वो निकलते हैं। अल्टीमेटली समय का लॉस होता है या फिर पैसे का लॉस उठाना ही पड़ता है। इसलिए हमें पंपिंग और डंपिंग को आइडेंटिफाई करने आना चाहिए, कब पंप और डंप हो रहा उसको हमें आइडेंटिफाई करने आना चाहिए, और कैसे हम आइडेंटिफाई करेंगे वो हम इस वीडियो में एक और एग्जांपल के जरिए समझते हैं। तो यहाँ पे अब हम एनएसई के वेबसाइट पे आते हैं और सबसे पहले हम NYKAA के डिलीवरी डेटा को यहाँ पे हम देखते हैं, जो कि आप एनएसई के वेबसाइट पे आसानी से देख सकते हैं। और अगर आप डिलीवरी में ट्रेड करते हैं तो जिस भी स्टॉक्स में आप डिलीवरी में ट्रेड करते हैं आपको उसका डिलीवरी डेटा दिखना चाहिए, देखने आना चाहिए, क्योंकि इसके बेसिस पे हम पंपिंग और डंपिंग यानी PUMP & DUMP कहाँ पे हो रहा वो हम आसानी से आइडेंटिफाई करके बड़े लॉस से बच सकते हैं और अपना टाइम बर्बाद होने से भी बचा सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे कौन-कौन से डेटा प्रोवाइड किए जाते हैं वो हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले अगर हम यहाँ पे बात करें तो टोटल कितने क्वांटिटी ट्रेड हुए हैं आज पार्टिकुलर डे वो हमें बताया जाता है। और इसके बाद जितने क्वांटिटी ट्रेड हुए हैं उसमें से डिलीवरी में कितने क्वांटिटी गए वो हमें यहाँ से पता चलता है, और कितना परसेंटेज ट्रेड हुआ है डिलीवरी में वो हमें यहाँ से पता चलता है। और फिर ये हमें बताता है कितना नंबर ऑफ ट्रेड किया गया, फिर टर्नओवर बताता है जिसका ज़्यादा कोई काम नहीं है। तो हमें काम किसका किसका होगा, नंबर ऑफ ट्रेड इसका काम होगा, और डिलीवरी में कितने क्वांटिटी ट्रेड किए गए और डिलीवरी वाले क्वांटिटी कितने हैं, इन तीन डेटा का हमें सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होगा और इसी के बेसिस पे हम पंप और डंप को आइडेंटिफाई करते हैं। तो चलिए यहाँ पे अब हम आते हैं जहाँ पे ये गेम किया गया है। तो इसके लिए यहाँ पे आपको एक और चीज़ समझने की ज़रूरत है। तो यहाँ पे हम सितंबर के मंथ में आना चाहेंगे और यहाँ पे हम देखना चाहेंगे 26 ऑफ सितंबर से लेके 28 ऑफ सितंबर। अब हम इन तीन पर्टिकुलर डे को क्यों पिक किए हैं वो हम बाद में बात करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे हम जो डेटा है, जिस डेटा के बारे में हम बात करें वो हम समझ लेते हैं, फिर आपको समझ में आ जाएगा कि हम इन तीन डेट को ही क्यों पिक किए हैं। तो इस दिन अगर आप देखेंगे 26 ऑफ सितंबर को 49% डिलीवरी डेटा है, फिर आपका 48% और 46%, यानी इन तीनों दिन लगातार 50% के करीब डिलीवरी डेटा हमें देखने को मिला है।
और यहाँ पे अगर आप बात करें तो नंबर ऑफ ट्रेड आपको ज़्यादा देखने को नहीं मिल रहा, नंबर ऑफ ट्रेड कम हुआ है लेकिन डिलीवरी क्वांटिटी ज़्यादा है। मतलब यहाँ पे कम लोग ज़्यादा ट्रेड कर रहे हैं। अब कम लोग ज़्यादा ट्रेड करने का क्या मतलब है कि बहुत कम लोग मार्केट में और वो हैवी क्वांटिटी में बाइंग या फिर सेलिंग कर रहे हैं। अब ऐसा काम कौन करते हैं? रिटेल ट्रेडर तो ऐसा काम करते नहीं है, क्योंकि रिटेल ट्रेडर करोड़ों में ट्रेड नहीं करते हैं। ऐसा काम कौन करते हैं? बड़े प्लेयर्स करते हैं। मतलब यहाँ पे जो भी काम किया जा रहा है मैक्सिमम बड़े ट्रेडर्स के द्वारा किया जा रहा है, जिसको हम काफ़ी हद तक ऑपरेटर्स भी बोल सकते हैं, क्योंकि वो मार्केट को काफ़ी हद तक मैनिपुलेट करने का काम करते हैं और ये सारे छोटे-छोटे स्टॉक्स आसानी से मैनिपुलेट हो जाते हैं। तो यहाँ पे हमने क्या देखा कि लगातार तीन दिन डिलीवरी क्वांटिटी हमें अच्छा खासा देखने को मिल रहा है। और अगर हम 28 ऑफ सितंबर की बात करें तो 28 ऑफ सितंबर को मार्केट क्लोज होने के बाद इवनिंग में 7 पीएम के आसपास एक न्यूज आया था। क्या न्यूज आया था कि नायका बोनस शेयर्स अनाउंस कर सकता है। कब कर सकता है? थर्ड ऑफ अक्टूबर 2022 को। अब देखिए, न्यूज आने से पहले यहाँ पे अच्छे खासे डिलीवरी में बाई किए गए, वो भी कम ट्रेडर्स ज़्यादा क्वांटिटी बाई किए। मतलब यहाँ पे ये भी एक परफेक्ट एग्जांपल है इनसाइडर ट्रेडिंग का, क्योंकि 28 ऑफ अक्टूबर को मार्केट न्यूज़ में आता है, ऑफिशियली बहुत सारे चैनल्स पे ये न्यूज़ में आता है, लेकिन उससे पहले माल उठाया जा रहा, वो किस बेसिस पे उठाया जा रहा? आइदर इनसाइडर इंफॉर्मेशन है उसके बेसिस पे यहाँ पे क्या किया जा रहा, काफ़ी हद तक पंपिंग किया जा रहा है। तो जब भी आपको इस तरह का कुछ अनवांटेड होता हुआ दिखे डिलीवरी डेटा में, तो आपको थोड़ा सा सतर्क हो जाने की जरूरत है। और यहाँ पे आप प्राइस भी देख लीजिए, प्राइस आपका क्या है, 1280 से 1300 के बीच में यह सारा काम किया जा रहा है, क्योंकि अल्टीमेटली सबका मकसद रहता है प्रॉफिट बनाना, इसलिए यहाँ पे हमें प्राइस भी देखने की जरूरत है। अब देखिए, अब यहाँ पे हम आते हैं जिस दिन उसके बोर्ड ने अप्रूव किया थर्ड ऑफ अक्टूबर 2022 को। अब यहाँ पे देखिए, ये डेटा है आपका थर्ड ऑफ अक्टूबर 2022 का। अब इस दिन क्या हुआ, इस दिन अगर हम देखें तो सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ ट्रेड इनिशिएट किया गया है और डिलीवरी क्वांटिटी भी सबसे ज़्यादा हमें देखने को मिल रहा है, लेकिन परसेंटेज अगर हम बात करें तो सिर्फ आपका 17% है, जो कि सबसे लोएस्ट है। अभी तक के हम डेटा की बात कर ले तो सबसे लोएस्ट इसी दिन हुआ है, लेकिन सबसे ज़्यादा ट्रेड इसी दिन किया गया है। 31 लाख से ज़्यादा क्वांटिटी ट्रेड किया गया और सिर्फ 5 लाख यानी सिर्फ 17% डिलीवरी में ट्रेड हुआ है। और यहाँ पे क्या किया गया, यहाँ पे हम काफ़ी हद तक बोल सकते हैं कि डंप किया गया, मतलब यहाँ पे पंप किया गया और यहाँ पे डंप किया गया। और डंपिंग वाला प्राइस देखिए कहाँ पे है, 1400 से एबव है, मतलब एनी how उनको 100 से लेके 140 पॉइंट, यानी लगभग 8% से 10% का प्रॉफिट उनको मिलता हुआ दिख रहा है। कब? दो से तीन ट्रेडिंग सेशंस में। मतलब यहाँ पे उन्होंने कुछ इनसाइडर इंफॉर्मेशन भी लिया है और काफी हद तक पंप और डंप किया है। अब एक और चीज समझने की जरूरत है, अब यहाँ पे ऑफिशियली अनाउंसमेंट सारा कुछ आ गया। अब जो न्यूज आता उसके बेसिस से बड़े प्लेयर्स मार्केट में एंट्री करेंगे नहीं। जो भी डिलीवरी में डेटा गया वो कौन गया, वो रिटेल ट्रेडर मैक्सिमम लोग यहाँ पे एंट्री करते हैं, क्योंकि वहाँ पे उनको लगता है कि ये स्प्लिट वाला न्यूज आया, इससे प्राइस और ऊपर साइड की तरफ ही जाता हुआ दिखेगा। एज ए रिजल्ट वो यहाँ पे एंट्री करते हैं और जैसे यहाँ पे वो एंट्री करते हैं वो यहाँ पे क्या हो जाते हैं, TRAP में फंस जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे रिटेल ट्रेडर बाई करें और बड़े-बड़े ट्रेडर्स यहाँ पे सेल करके मार्केट से एग्जिट कर रहे हैं। तो देखिए किस तरीके से सिस्टमेटिक तरीके से एक न्यूज आया और उस न्यूज के बेसिस पे रिटेल ट्रेडर को TRAP किया गया और पंपिंग और डंपिंग का पूरा गेम किया गया। अब देखिए ये 1400 करीब हुआ है। अब इसके बाद प्राइस आपका कहाँ पे आया, नीचे साइड की तरफ आया और 1140 का लो टच किया था। कब आपका लो टच किया था, एटीन्थ ऑफ अक्टूबर को। आज नाइनटीन्थ ऑफ अक्टूबर है। आज के अगर हम इसके डेटा को देखें, इसके चार्ट पे आ जाते हैं, तो यहाँ पे अगर हम इसके चार्ट को देखें तो देख सकते हैं अभी जो ट्रेड कर रहा है आपका 1130 के करीब ट्रेड कर रहा है। मतलब वहाँ पे जो बड़े-बड़े ट्रेडर्स थे वो मार्केट में एंट्री किए हैं और मार्केट में सही टाइम पे एग्जिट कर लिए हैं। अब यहाँ पे देखिए जो आपका बोनस शेयर्स का न्यूज होता है, बोनस शेयर्स आपके लिए कुछ लेके आता नहीं है। अगर अभी शेयर्स का सौ रुपये प्राइस है और आपको एक के बदले पाँच मिल रहा है, इसका प्राइस कितना हो जाएगा, इसका प्राइस घट के ट्वेंटी हो जाएगा। यानी आपका सिर्फ नंबर ऑफ शेयर्स इंक्रीज होगा, उसके अलावा आपका कुछ यहाँ पे इंक्रीज होने वाला नहीं है। तो ये कहीं से भी कोई पॉजिटिव न्यूज़ नहीं दे रहा था और थोड़े बहुत लैक ऑफ इंफॉर्मेशन कारण कुछ रिटेल ट्रेडर इसको पॉजिटिव वे में ले लेते हैं और उसी का फायदा उठाया यहाँ पे बड़े-बड़े ट्रेडर्स ऑपरेटर्स ने कि पंप और डंप का वहाँ पे गेम किया और आपको 1400 के लेवल पे बेच के वो निकल चुके हैं और आप 1400 के लेवल पे खरीद के बैठे हुए हैं। तो आपको इसी तरीके से डिलीवरी डेटा को देखना और जब भी कुछ सस्पिशियस एक्टिविटी दिखे आपको मार्केट से निकल जाना। मार्केट जब भी समझ में ना आए एक काम कीजिए, मार्केट से एग्जिट कीजिए, फिर मार्केट जब आपको समझ में आएगा फिर आप एंट्री कर सकते हैं और प्रॉफिट बनाने का मौका हमें रेगुलर बेसिस पे मिलते रहता है। सो उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो में जो आपको बताना चाह रहे हैं वो कंटेंट आप आसानी से समझ गए होंगे और इस तरह के और रेगुलर वीडियोस के लिए प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।